हेलो स्टूडेंट्स, मैं डॉक्टर मीनाक्षी मीना, सहायक आचार्य सोशियोलॉजी, गवर्नमेंट कॉलेज राजगढ़। आज की हमारी ये क्लास बीए पार्ट थर्ड के विद्यार्थियों के लिए आयोजित की गई है, जिसमें कि आपका टॉपिक है विश्ववाद। तो पिछले वीडियो में हमने पढ़ा विश्ववाद क्या है और उसकी परिभाषाएँ क्या है, और आज हम पढ़ेंगे विश्ववाद की विशेषताएँ क्या-क्या हैं। तो नंबर एक है, विश्ववाद संसार के सभी देशों में व्याप्त एक सार्वभौमिक प्रक्रिया नहीं है। इसका संबंध कुछ विशेष देशों के बीच विशेष प्रेरणाओं के आधार पर एक दूसरे के साथ इस तरह संबंध स्थापित करना है जिससे वे संयुक्त रूप से अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकें। इस रूप में जिस दशा को हम विश्ववाद कहते हैं वह आंशिक विश्ववाद ही होता है। यही कारण है कि अलग-अलग देशों में विश्ववाद से संबंधित गहनता और संबद्धता की मात्रा एक दूसरे से भिन्न होती है। नंबर दो है, विशेषता है हमारी, विश्ववाद का संबंध सीमित एकरूपता से है। इसका तात्पर्य है कि जिन उद्देश्यों अथवा प्रेरणाओं से विश्ववाद की प्रक्रिया प्रभावित होती है उसके प्रति संबंधित देशों अथवा समुदायों की कटिबद्धता सामान्य प्रकृति की नहीं होती। इसके फलस्वरूप विश्ववाद का आंतरिक व बाह्य स्वरूप एक दूसरे से भिन्न भी हो सकता है। तीसरी विशेषता है, विश्ववाद प्रेरणा और मौखिक समझौते पर आधारित एक ऐच्छिक प्रक्रिया है। इसे संयुक्त राष्ट्र संघ अथवा इसी तरह के किसी वैश्विक संगठन द्वारा संचालित अथवा नियमित नहीं किया जाता। चौथी विशेषता है, वैश्वीकरण तथा विश्ववाद परस्पर संबंधित दशाएं हैं। वैश्वीकरण की प्रक्रिया यदि विश्व के कुछ देशों तक ही सीमित रह जाए तो यह विश्ववाद का रूप ले सकती है, जबकि एक विशेष क्षेत्र से संबंधित विश्ववाद का विस्तार यदि संसार के अधिकांश देशों तक होने लगे तो यह वैश्वीकरण की प्रक्रिया के रूप में बदल सकती है। पांचवी विशेषताएं हमारी, विश्ववाद की प्रकृति सकारात्मक व नकारात्मक दोनों तरह की हो सकती है। उदाहरण के लिए पर्यावरण की रक्षा करने की चेतना से संबंधित विश्ववाद इसके सकारात्मक पक्ष को स्पष्ट करता है, तो दूसरी ओर धार्मिक कट्टरता के आधार पर यदि कुछ देश आपस में घनिष्ठ संबंधों की स्थापना करते हैं इस दृष्टिकोण से कि अनेक दूसरे देशों या समुदायों पर उनका धार्मिक आधिपत्य स्थापित हो सके, तो पारिभाषिक रूप से यह दशा विश्ववाद से संबंधित होने के बाद भी इसके नकारात्मक पक्ष से संबंधित होगी। छठा पॉइंट है हमारा, एक अवधारणा के रूप में विश्ववाद की प्रकृति आज भी बहुत अस्पष्ट व अधूरी है। अधिकांश विचारकों विभिन्न देशों तथा व्यक्तियों के बीच स्थानीय सीमाओं से बाहर निकलकर किसी विशेष उद्देश्यों की पूर्ति के लिए स्थापित किए जाने वाले संबंध के नेटवर्क को ही विश्ववाद कहते हैं, जो अपने आप में एक भ्रामक और अपूर्ण दशा है। विश्ववाद के प्रकार।
अब हमारा टॉपिक है विश्ववाद के कितने प्रकार हैं। तो पहला टॉपिक है आर्थिक विश्ववाद। यह विश्ववाद का सबसे रचनात्मक तथा महत्वपूर्ण आयाम है, जिसके द्वारा वैश्विक अर्थव्यवस्था के एकीकरण पर विचार किया जाता है। ऐसे विश्ववाद का आधार विभिन्न देशों की सीमाओं के बाहर वस्तुओं, सेवाओं, उत्पादन तथा प्रौद्योगिकी के प्रसार का मुक्त प्रवाह है। विश्ववाद की ये प्रक्रिया एक तरह के वैश्विक बाजार से संबंधित है, जिसके अंतर्गत पारंपरिक सहायता पर आधारित आर्थिक संबंधों की स्थापना की जाती है। इसका तात्पर्य है कि विश्ववाद का यह प्रकार विभिन्न देशों के बीच अर्थव्यवस्था को स्थिर व विकासशील बनाने के लिए कुछ आंतरिक समझौतों की प्रक्रिया से संबंधित है। इसका सबसे स्पष्ट उदाहरण यूरो मुद्रा वाले देशों के संगठन के रूप में देखने को मिलता है। एक लंबे समय तक ग्रीस, जो अपने आप को वैश्विक अर्थव्यवस्था का सबसे उदारवादी देश के रूप में देखता रहा था, अपने नागरिकों को आवश्यकता से अधिक आर्थिक सुविधाएँ देने के कारण 2015 तक आर्थिक दिवालियेपन के कगार पर पहुँच गया। इस दशा में यूरो से संबंधित देशों ने ही उसे इस संकट से निकलने में मदद की। इस तरह डॉलर से संबंधित देशों का भी अपना एक अलग संगठन है, जिसका उद्देश्य वैश्विक आधार पर एक दूसरे के हितों का संरक्षण करना है। विश्ववाद का यह रूप काफ़ी हद तक वैश्वीकरण की प्रक्रिया के ही समान है। अब हमारा दूसरा प्रकार क्या है विश्ववाद का? पर्यावरण संबंधी तथा जैविकीय विश्ववाद। यह गैर आर्थिक विश्ववाद का दूसरा प्रमुख प्रकार है। पर्यावरण संबंधी विश्ववाद का रूप तब से देखने को मिलता है जब से मानव जनसंख्या के जीवन पर पर्यावरण के प्रतिकूल प्रभावों को महसूस किया जाने लगा। इसके फलस्वरूप विभिन्न देशों ने एकजुट होकर पर्यावरण संबंधी जिस नई चेतना का को विकसित किया, उसी को पर्यावरणीय विश्ववाद कहा जाता है। जैविकीय विश्ववाद का संबंध वैश्विक स्तर पर किए जाने वाले उन प्रयत्नों से है जिनके द्वारा विश्व के बड़े हिस्से में फैलने वाली महामारियों को रोकने के व्यापक प्रयत्न किए गए। चेचक और प्लेग ने जब मिस्र, चीन, भारत, यूरोप तथा लैटिन अमेरिका के देशों के जनजीवन को व्यापक रूप से प्रभावित किया तो इसके विरुद्ध किए जाने वाले प्रयत्नों ने जैविकीय विश्ववाद का रूप ले लिया। तीसरा प्रकार है हमारा सैनिक अथवा कूटनीतिक विश्ववाद। संसार में सैनिक विश्ववाद का रूप बहुत प्राचीन रहा है, जब बड़े सम्राटों तथा तानाशाहों एवं साम्राज्यवादी देशों ने अपनी सैनिक श्रेष्ठता को स्थापित करने का प्रयत्न किया, साथ ही वैश्विक स्तर पर एक नई संस्कृति वैचारिकी को स्थापित करने का प्रयत्न किया। धार्मिक आधार पर भी बौद्ध धर्म, यहूदीवाद, ईसाइयत तथा इस्लाम के प्रभाव को विश्व के विभिन्न देशों में स्थापित करने के प्रयास होते रहे हैं। हाल ही में धार्मिक आधार पर सैनिक और कूटनीतिक विश्ववाद का रूप उन आतंकवादी संगठनों के नेटवर्क के रूप में देखने को मिलता है, जिनका उद्देश्य आतंक पर आधारित धार्मिक आधिपत्य की स्थापना करने से है।
इसका आधार विभिन्न आदि आतंकवादी संगठनों द्वारा जिहाद और इस्लामीकरण पर आधारित विस्तारवाद के लिए एक दूसरे से इस तरह गठजोड़ करना है जिससे कि शक्ति के द्वारा इस्लामी विचारधारा व संस्कृति को प्रभावपूर्ण बनाया जा सके। यह आतंक पर आधारित साम्राज्यवादी विश्ववाद की एक दूषित प्रवृत्ति है। इसका शिकार विश्व के वे विकसित देश भी हैं जिनकी वैचारिकी इस्लामी संकीर्णता से भिन्न है। आज आईएसआईएस द्वारा विश्व के अनेक देशों में संगठित रूप से अपना प्रभाव बढ़ाने का प्रयत्न करना इस तरह के विश्ववाद को सबसे स्पष्ट रूप में स्पष्ट करता है। चौथा हमारा प्रकार है विश्ववाद का सांस्कृतिक विश्ववाद। एक दूसरे से बहुत दूरी पर स्थित विभिन्न देशों के बीच कुछ विशेष विचारों, ज्ञान, प्रौद्योगिकी तथा सूचनाओं का प्रचार प्रसार सामाजिक सांस्कृतिक विश्ववाद से संबंधित है। यह विश्ववाद का वह रूप है जिसके द्वारा एक विशेष नेतृत्व के अंतर्गत व्यवहार के नए तरीकों, जीवन मूल्यों तथा संस्थाओं का प्रसार करने का प्रयत्न किया जाता है। अनेक समाजशास्त्रियों ने इस दशा को समरूपतावाद कहा है। इसका आधार यह विश्वास है कि विचारों के परिवर्तन के द्वारा किसी भी समाज के रूप को बदला जा सकता है। किसी भी समाज में जब वैचारिक परिवर्तन होता है तो लोगों की मनोवृत्तियाँ, व्यवहार के तरीकों, विश्वासों एवं व्यक्तिगत पहचान के स्तरों में परिवर्तन होने लगता है। अनेक लेखक यह मानते हैं कि वैधानिक राजनीतिक संस्थाओं के अलावा मनोरंजन, फैशन और भाषा में परिवर्तन लाने में भी सामाजिक सांस्कृतिक परिवर्तन की एक महत्वपूर्ण भूमिका होती है। आज विश्व के एक बड़े हिस्से में पश्चिमीकरण का बढ़ता हुआ प्रभाव विश्ववाद के इस रूप का उदाहरण है। स्पष्ट है कि आर्थिक विश्ववाद की तुलना में गैर आर्थिक विश्ववाद अधिक प्राचीन है। तो आज हमने अध्ययन किया कि विश्ववाद की विशेषताएँ क्या हैं एवं विश्ववाद के प्रकार क्या हैं। आज की क्लास में इतना ही। नमस्कार।